Welcome to AB studies. AB studies में आपका स्वागत है। हमारी हिस्ट्री की इस लेक्चर सीरीज जिसको कि हमने एंशियंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया से शुरू किया था, को कवर करते हुए हम अभी पहुँचे हैं मॉडर्न हिस्ट्री में, और मॉडर्न हिस्ट्री में हम अभी वाइसरॉय के बारे में पढ़ रहे हैं। लास्ट लेक्चर में हमने कुछ वाइसरॉयज को कवर किया था और इस लेक्चर में हम उसके आगे के वाइसरॉयज के बारे में जानेंगे। अगर आपने हमारे लास्ट लेक्चर को नहीं देखा है तो जाकर जरूर देख लीजिए, उसका लिंक जो है वो आपको आई बटन मिल जाएगा और इसके अलावा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको हमारे पीडीएफ चाहिए सारे लेक्चर्स के तो वो आपको मिलेंगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप से। टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो यहाँ दिया गया है। इसके अलावा लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, वहाँ से भी आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। और A B studies नाम की हमारी फेसबुक प्रोफाइल है, आप वहाँ भी हमें फॉलो कर सकते हैं, जिससे कि हमारे सभी लेटेस्ट अपडेट्स आपको आसानी से मिल सके। तो शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को। देखिए, लास्ट लेक्चर में हमने कर्जन के बारे में पढ़ लिया था, देखा था कि बंगाल विभाजन किया गया था किसके द्वारा, तो कर्जन के द्वारा, जिसके बाद जो है भारत में जो स्वतंत्रता संग्राम है वो और भी अधिक तेजी से शुरू हो गया था। स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट कर दिया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, और भारत में मुस्लिम पार्टी का भी गठन हो चुका था। इसके बाद जो आते हैं लॉर्ड कर्जन के बाद लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग जो थे वो 1910 से 1916 तक भारत में वायसराय रहते हैं। इनके कार्यकाल में जो महत्वपूर्ण घटनाएं थी उनमें से कुछ है, जैसे तीसरी दिल्ली दरबार जो है वो 1911 में आयोजित की गई थी। किसके समय में? तो लॉर्ड हार्डिंग के समय में। फिर 1912 में कलकत्ता से दिल्ली राजधानी स्थानांतरित कर दी गई थी। पहले जो है कलकत्ता में हुआ करता था ब्रिटिशर्स का की कैपिटल, मतलब जब ब्रिटिशर्स का शासन चलता था तो कलकत्ता भारत की राजधानी थी। लेकिन 1912 में लॉर्ड हार्डिंग पैंसठ के कार्यकाल में इसको ट्रांसफ़र कर दिया गया था। कहाँ? तो दिल्ली में। देखिए, इसका जो एक्ट है ये आया था 1911 में, मतलब बात शुरू हो गई थी 1911 में पास कर दिया गया था कि दिल्ली स्थानांतरित की जाएगी कैपिटल। लेकिन जो डेट है जब कैपिटल को पूर्णतः ऑफिशियली ट्रांसफ़र कर दिया गया था तो वो किया गया था 1912 में। उसके बाद जो हुआ था, बिहार का फॉर्मेशन किया गया था। बिहार कैसे बना था? तो बंगाल का विभाजन करके। पहले एक बार बंगाल का विभाजन किया गया था 1905 में कर्जन के द्वारा। इसमें क्या था, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल में बंगाल को बांटा गया था, जिसमें कि वेस्ट बंगाल हमारा आज का जो कोलकाता है वो था, जिसकी राजधानी कोलकाता है, भारत में जो वेस्ट बंगाल है वो थी, और ईस्ट बंगाल जो है वो आज का बांग्लादेश था। फिर जो है 1912 में दोबारा विभाजित किया जाता है बंगाल को और बिहार का गठन कर दिया जाता है। इसके बाद फिर बाद में बिहार और विभाजित होता है आज़ादी के बाद, और झारखंड जो है वो बनता है बिहार से अलग होकर। फिर मैकमोहन लाइन, मैकमोहन लाइन जो है ये बनाई गई थी। मैकमोहन लाइन क्या है? तो भारत और चाइना के बीच जो बॉर्डर लाइन है उसको मैकमोहन लाइन के नाम से जाना जाता है। कब बनाई गई? तो 1914 में लॉर्ड हार्डिंग के टाइम में ही बनाई गई। और गदर म्यूटिनी देखने को मिली थी हमें 1915 में। गदर म्यूटिनी मतलब क्या? तो सिपाही विद्रोह किया गया था। एक सिपाही विद्रोह अठारह में हुआ था, जिसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बताया गया वी डी सावरकर के द्वारा। और उसके बाद जो है 1915 में फिर से गदर म्यूटिनी देखने को मिल रहा था। इसके बाद जो आते हैं लॉर्ड हार्डिंग के बाद वो आते हैं अर्ल रीडिंग। अर्ल रीडिंग जो है इनका कार्यकाल चला था कब से कब तक? तो 1920 से 1926 तक। इसमें क्या क्या महत्वपूर्ण घटनाएँ थी जो इनके कार्यकाल के समय हुई थी, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से इंपॉर्टेंट है? तो सबसे पहला जो है वो था मालाबार रिबेलियन, मालाबार विद्रोह देखने को मिला था कब? तो 1921 में। और मालाबार विद्रोह को ही मोपला विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये शुरू किया गया था किसके द्वारा? तो महात्मा गांधी, मोहनदास करमचंद करमचंद गांधी जो थे, हमारे गांधी जी, उनके द्वारा शुरू किया गया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, यानी कि असहयोग आंदोलन हिंदी में। कब से कब तक? तो 1921 से 1922 के बीच में किया गया था। और 1922 को क्यों खत्म कर दिया गया था? तो चौरी चौरा में, उत्तर प्रदेश में चौरी चौरा में यहाँ आक्रोशित भीड़ ने एक पुलिस थाने में आग लगा दी थी, जिसमें कि है 22 पुलिसकर्मियों की जो है जलकर मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद जो है गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था, क्योंकि ये पूरी तरीके से अहिंसा पर बेस्ड था और हिंसा होने के कारण वापस कर लिया था। अब गांधी जी भारत कब आए थे? तो ये जब हम लोग नेशनल मूवमेंट पढ़ेंगे, फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ेंगे, तो उसमें हम इन सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कशन करेंगे, लेकिन अभी आप डेट जान लीजिए। तो 1915 में जो है गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत आए थे। ऐसे पहले भी आ चुके थे एक दो बार, लेकिन 1915 में जब आए थे तो उसके बाद फिर भारत में ही रह गए थे। तो क्या देखा हमने? तो मालाबार रिबेलियन होता है, मालाबार विद्रोह होता है 1921 में, जिसको मोपला विद्रोह भी कहा जाता है। फिर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट असहयोग आंदोलन किया जाता है किसके द्वारा? तो 1921 से 1922 में गांधी जी के द्वारा शुरू किया जाता है। फिर विश्व भारती यूनिवर्सिटी रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित की जाती है कब? तो वही 1921 ईस्वी में, या वन होगा। फिर चौरी चौरा इंसिडेंट अभी हमने बात की 1922 में होती है, जिसके बाद असहयोग आंदोलन को जो है स्थगित कर दिया जाता है या वापस ले लिया जाता है गांधी जी के द्वारा। फिर अर्ल रीडिंग के बाद में जो आते हैं वो आते हैं लॉर्ड इरविन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जो इंपॉर्टेंट वायसराय या गवर्नर जनरल है, इनको जो है आप लोग अलग से नोट कर लीजिएगा, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कौन कौन है? तो क्लाइव इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले गवर्नर ऑफ बंगाल थे। क्लाइव के बाद कौन इंपॉर्टेंट? तो Warren Hastings, Lord Canning. Warren Hasting कौन? तो पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। और कैनिंग कौन? तो पहले वायसराय थे भारत के। पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे? तो विलियम बेंटिक। तो इन सबको जो है आप लोग एक जगह नोट करके रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में इनसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इरविन इंपॉर्टेंट क्यों थे? तो इनके टाइम में आया था साइमन कमीशन। ये साइमन कमीशन जो है ये वही है जलियांवाले बाग हत्याकांड पर जो ब्रिटिशर्स ने एक कमेटी बनाई थी जो इसकी छानबीन करने के लिए भेजी गई थी। कहाँ से? तो ब्रिटेन से। करना इनको कुछ नहीं था, बस एक भारतीयों को दिखाने के लिए कमेटी बना के भेज दी थी। रिपोर्ट वही पेश की गई थी जो पहले से ब्रिटिशर्स द्वारा तय थी, जिसमें जनरल डायर को शरीफ दिखाया गया था। तो साइमन कमीशन क्या? तो साइमन कमीशन भारत आया 1928 में। तो साइमन कमीशन आया, रिपोर्ट प्रस्तुत की, लेकिन भारतीय संतुष्ट नहीं थे, क्योंकि इसमें जो है जनरल डायर को दोषी करार नहीं दिया गया, उसको बरी कर दिया गया। इसके जवाब में जो है 1928 में जवाहरलाल नेहरू अपनी रिपोर्ट पेश कर देते हैं, जिसको नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना गया। फिर उसके बाद महत्वपूर्ण चीज़ डेथ ऑफ लाला लाजपत राय देखने को मिली हमें कब? तो लॉर्ड इरविन के ही कार्यकाल में 1926 से 1931 तक इनका कार्यकाल था। कब लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी? तो 1928 में। वही जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में एक जुलूस का नेतृत्व कर रहे थे लाला लाजपत राय और वहाँ पुलिस द्वारा कर दी जाती है लाठीचार्ज, जिसमें लाठी लगती है इनको सर पर और इनकी मृत्यु हो जाती है। इसी का बदला लेने के लिए भगत सिंह द्वारा मार दिया जाता है किसको? तो मारते हैं सॉन्डर्स नाम के ब्रिटिश पुलिस ऑफिसर को। मारने गए थे स्कॉट को। लाला लाजपत राय पर जो लाठी बरसाई गई थी तो वो स्कॉट ने बरसाई थी, स्कॉट की लाठी से ही इनकी मृत्यु हुई थी। प्लानिंग थी स्कॉट को मारने की, लेकिन उस वक्त में क्या होता है, वो वहाँ नहीं पहुँचता है और वहाँ से सॉन्डर्स पहुँच जाता है और भगत सिंह जो है स्कॉट समझकर सॉन्डर्स को मार देते हैं, जिसका मुकदमा उन पर चलाया गया था। और भगत सिंह को जो फांसी दी गई थी वो इसी केस के लिए दी गई थी। किसके लिए? तो सॉन्डर्स मर्डर केस में ही भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाई गई थी। फिर जो है अब नेहरू ने रिपोर्ट प्रस्तुत की थी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में, तो जिन्ना क्योंकि मुस्लिम पार्टी की भी गठन हो चुकी थी उससे पहले ही, तो जिन्ना कहाँ पीछे रहते, तो इन्होंने भी अपनी 14 पॉइंट की एक मतलब 14 बिंदुओं का एक रिपोर्ट तैयार किया और उन्नीस सौ उनतीस में उसको पेश कर दिया। फिर पूर्ण स्वराज डिमांड कर दी गई थी किसके द्वारा? तो कांग्रेस के द्वारा। कहाँ पर? तो उन्नीस सौ उनतीस के अपने शासन में। देखिए सबसे पहले जो है पूर्ण स्वराज की मांग की जाती है भगत सिंह द्वारा। भगत सिंह को जब जेल हो जाती है तो जेल में ही ये जो है भूख हड़ताल करते हैं और वहीं ये डिमांड रखते हैं पूर्ण स्वराज की। इससे पहले कांग्रेस जो है वो केवल डोमिनियन स्टेट की ही डिमांड कर रहे थे, लेकिन जब पता चला उनको कि भगत सिंह की लोकप्रियता इतनी बढ़ गई है और भगत सिंह ने डिमांड कर दी है पूर्ण स्वराज, उन्होंने घोषणा कर दी है कि अब हम लोग पूर्ण स्वराज लेंगे, तो कांग्रेस ये सोचकर कि आगे चलकर भगत सिंह कहीं उनसे बड़े लीडर ना बन जाए, तो नेहरू क्या करते हैं कि उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा कर देते हैं या डिमांड रख देते हैं ब्रिटिशर्स के सामने, ताकि जो है भगत सिंह की लोकप्रियता को कम किया जा सके। इसके बाद जो है 1930 ईस्वी में होते किया जाता है क्या, तो दांडी मार्च किया जाता है। दांडी मार्च कहाँ से कहाँ तक हुई थी? तो साबरमती आश्रम से डांडी नदी के किनारे तक गए थे। कहाँ? तो 240 मील चलकर महात्मा गांधी पैदल चलकर गए थे और नमक पर जो टैक्स लगाया जाता था उसके खिलाफ ये मार्च निकाला गया था और नमक बनाकर उन्होंने टैक्स तोड़ा तोड़ा था गांधी नदी के, सॉरी गांधी नहीं, साबरमती आश्रम से चलकर डांडी नदी के किनारे में। इसी को जो है सॉल्ट मार्च या फिर डांडी यात्रा, डांडी मार्च भी कहा जाता है। कब हुई थी? तो 1930 ईस्वी में। इसके बाद दर्शन सत्याग्रह हुआ था, कब हुआ था? तो 1930 में ये भी हुआ था। फिर पहली गोलमेज सम्मेलन यानी कि फ़र्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था 1930 में। कहाँ पर? तो लंदन में। भारत की तरफ़ से कौन गए थे? तो भारत की तरफ़ से गए थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और सरोजिनी नायडू ने इसमें हिस्सा लिया था और कांग्रेस के सभी नेताओं ने इसको बॉयकॉट कर दिया था। इसके बाद चिटगांव आर्मरी रेड हुई थी 1930 ईस्वी में। फिर गांधी इरविन पैक्ट साइन किया गया था 1931 में। गांधी इरविन पैक्ट जो है ये इंपॉर्टेंट है। एक बार हम जो है जब हमारी मॉडर्न हिस्ट्री खत्म होगी तो सारे पैक्ट और जो भी समझौते हुए थे उस पर एक सेपरेट लेक्चर लाएँगे जिसमें हम सबको जो है डिटेल में कवर करेंगे। तो गांधी इरविन पैक्ट जो साइन हुआ था 1931 में, इसमें क्या लिखा गया था? तो इसमें डिमांड रखी गई थी महात्मा गांधी द्वारा कि सबसे पहले तो भारत के जितने भी जो भी कैदी हैं, भारत के स्वतंत्रता सेनानी, उनको जो है तुरंत रिहा करने की डिमांड रखी गई, क्योंकि डांडी मार्च के समय भी काफ़ी लोगों को ब्रिटिशर्स ने कैद कर लिया था और जेल में डाल दिया गया था। तो ये डिमांड थी। उसके बाद जो है भारतीय मामलों में हस्तक्षेप को लेकर भी डिमांड रखी गई थी। तो ब्रिटिशर्स ने जो है इरविन द्वारा सारे मांग तो मान लिए गए थे, लेकिन जो रिहा करने की बात थी कैद से, उसमें एक इन्होंने रख दिया था कंडीशन कि क्या रखा था कि जो भी लोग जिन पर जो है टेररिस्ट एक्ट लगे हैं मतलब जो मर्डर केस वगैरह में अंदर गए हैं, उनको रिहा नहीं किया जाएगा। यही कारण था कि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को बेल नहीं मिली थी और बाकी सभी को बरी कर दिया गया था जेल से। इसके बाद जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट 1931 में जो है एग्जीक्यूशन कर दिया जाता है भगत सिंह, शिवराम, राजगुरु और सुखदेव का तीनों को शहीद कर दिया जाता है। केवल तेईस साल की उम्र में ही भगत सिंह देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर देते हैं और इसी के याद में तेईस मार्च को जो है शहीद दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन जो है भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव थापड़ को फांसी दे दी गई थी। इरविन के बाद जो आते हैं वो आते हैं वेलिंगटन। वेलिंगटन का कार्यकाल जो है वो 1931 से 1936 के बीच में रहा था और इनके इस कार्यकाल में जो महत्वपूर्ण घटनाएँ थी वो थी महात्मा गांधी और अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर के बीच में 1932 ईस्वी में साइन किया जाता है क्या? तो पूना पैक्ट, पूना समझौता साइन किया जाता है। पूना समझौता क्यों किया जाता है, इसके पीछे एक कहानी क्या है? तो अंबेडकर चाहते थे कि जो भी दलित है उनको स्पेशल स्टेटस दिया जाए। जितने भी मतलब बिलो पॉवर्टी लाइन लोग हैं या जाति रूप में जातिवाद से घिरे हुए हैं जिनको कि डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है, ये चाहते थे कि इनको एक अलग स्टेटस मिले, इनको स्पेशल राइट्स मिले। तो क्योंकि मोहम्मद अली जिन्ना जिन्होंने मुस्लिम लीग की स्थापना की थी वो मान गए थे, तो भीमराव अंबेडकर जो है ये जिन्ना की पार्टी को ज्वाइन करना चाहते थे। तो क्योंकि गांधी जी नहीं चाहते थे ऐसे, वैसे ही पहले ही कांग्रेस जो है नरम दल गरम दल में विभाजित हो चुकी थी सूरत के अधिवेशन में। अब जो है भीमराव अंबेडकर भी अगर अलग पार्टी में चल जाते तो महात्मा गांधी की दिक्कतें बढ़ सकती थी, क्योंकि अंबेडकर जो है वो काफ़ी लोकप्रिय जनप्रतिनिधि थे। तो इसीलिए जो है पूना पैक्ट समझौता साइन किया जाता है, जिसमें महात्मा गांधी जो है अंबेडकर जी की सारी बातों को, सारी जो शर्तें थी उनको मानते हैं और पूना समझौते पर हस्ताक्षर करते हैं। फिर पाकिस्तान का डिक्लेरेशन कर दिया जाता है 1933 में, कौन? तो जिन्ना की पार्टी के द्वारा। इससे पहले जो है जो मामला चल रहा था वो ये चल रहा था कि भारत में किसका शासन होगा, क्या कांग्रेस शासन करेगी या फिर मुस्लिम लीग जो है उसका शासन चलेगा। लेकिन 1933 में मुस्लिम लीग द्वारा पूरे तरीके से अलग देश की डिमांड रख ली जाती है, अलग देश की मांग कर दी जाती है कि आज़ादी के बाद हम लोग दो देश बनाएँगे, जिसमें से एक होगा भारत और दूसरा होगा पाकिस्तान। फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है, कब आता है? तो 1935 में। उसके बाद जो है आरबीआई का गठन इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर्स हो गया या बैंकिंग के एग्जामिनेशन में अक्सर पूछ दिया जाता है, एसएससी का भी फेवरेट क्वेश्चन है, जिसे पूछा जाता है कि आरबीआई को जो है कब स्थापित किया गया था, तो 1934 में, और इसको नेशनल स्टेटस कब मिला था, तो ये आप लोग कमेंट में इसका आंसर बताइए। आरबीआई का हेडक्वार्टर अभी कहाँ पर है? तो मुंबई में है। और भारत की जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो रेगुलेट की जाती है आरबीआई के द्वारा। और इसके अलावा आरबीआई के अभी जो तत्कालीन चेयरमैन है या गवर्नर है वो कौन है? तो शक्तिकांत दास अभी जो है गवर्नर है आरबीआई के। तो आरबीआई का गठन कर दिया गया, कब किया गया? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। और याद रखिएगा आज आरबीआई का जो मुख्यालय है वो है मुंबई में, लेकिन जब ये गठित किया गया था तो ये कलकत्ता में इसका हेडक्वार्टर बनाया गया था, क्योंकि उस समय ब्रिटिशर्स का जो सेंटर था वो मेन था वेस्ट बंगाल, कलकत्ता जो कि आज का कोलकाता है, यही उनकी राजधानी हुआ करती थी स्टार्टिंग में। फिर जो है उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की नींव रख दी जाती है। कांग्रेस पहले बदलती है एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरिस्ट के रूप में विभाजन होता है, फिर मुस्लिम लीग अलग हो जाती है कांग्रेस से, और 1934 में जो है सोशलिस्ट पार्टी की भी नींव रख दी जाती है। अब सोशलिस्ट पार्टी क्या था? तो कांग्रेस जो मूल कांग्रेस थी, जो मेन वाली ओरिजिनल वाली कांग्रेस थी, उसके जो नेता थे जो गोपाल कृष्ण गोखले हो गए हैं, महात्मा गांधी हो गए, इनका जो, इनकी जो थिंकिंग थी, इनका जो उद्देश्य था वो शासन करना कभी भी नहीं था। कांग्रेस को कभी भी ये लोग राजनीतिक पार्टी या फिर पॉलिटिकल दृष्टिकोण से आगे बढ़ाना नहीं चाहते थे, ये केवल देश के हित में काम करने वाली एक पार्टी चाहते थे। लेकिन जवाहरलाल नेहरू हो गए, भीमराव अंबेडकर हो गए, ये लोग चाहते थे कि कांग्रेस पार्टी जो है वो आगे बढ़े और देश की जो सरकार होती है उसको बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाए। तो इसीलिए जो है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की नींव रख दी जाती है कब? तो 1934 में।
विलिंगटन के बाद आते हैं मार्कस लिनलिथगो। मार्कस लिनलिथगो जो है ये 1936 से 1944 तक भारत में वायसराय रहते हैं और महत्वपूर्ण बातें जो है इनके समय की वो क्या है, तो सबसे पहले जो है भारत में प्रांतीय चुनाव की स्थापना कर दी जाती है। आज जैसे पंचायत चुनाव हो जाता है, स्टेट इलेक्शन होता है। स्टेट इलेक्शन क्या है, तो हमारी जो विधानसभा विधान परिषद की जो इलेक्शंस होती हैं उसी टाइप का उस समय प्रोविंस प्रोविंशियल इलेक्शन होता था। कब शुरू किया गया, तो उन्नीस सौ सैंतीस में। किसके समय, तो लिनलिथगो के समय में। इसके बाद वर्ल्ड वॉर टू देखने को हमको मिलता है 1939 में, और इसमें जो है भारतीय सोल्जर्स या भारत के सिपाहियों को हिस्सा लेने से पूर्णतः मना कर दिया जाता है, बॉयकॉट कर देते हैं वो लोग। गांधी जी बोल देते हैं कि भारतीय सैनिक जो है वो नहीं लड़ेंगे ब्रिटिशर्स की तरफ से वर्ल्ड वॉर टू में। भारत पूरी तरीके से गुट निरपेक्ष या धर्म निरपेक्ष रहेगा वर्ल्ड वॉर में। वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो है लाहौर रिजोल्यूशन किया जाता है 1940 में। फिर क्रिप्स मिशन भारत आता है 1942 में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्रिप्स क्रिप्स मिशन भारत कब आया था, किसके समय में आया था, ये अगर याद नहीं भी रहता है तो कोई बात नहीं, लेकिन इसका डेट याद रहना जरूरी है। ये V V I very very important है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि 1942 में क्रिप्स मिशन आया था। फिर इंडियन लीग की जो है स्थापना कर दी जाती है 1942 में, और I N A बहुत इंपॉर्टेंट 1942 में I N A यानी कि इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना कर दी जाती है। किसके द्वारा, तो बहुत से लोग बोलते हैं सुभाष चंद्र बोस द्वारा, लेकिन सुभाष चंद्र बोस जो थे ये आईएनए के संस्थापक नहीं थे। आईएनए की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा। कैप्टन मोहन सिंह पहले ब्रिटिश की सेना में कैप्टन रह चुके थे, तो देशभक्त थे, इसीलिए बाद में इन्होंने सेना छोड़ दी। तो कैप्टन मोहन सिंह जो है वो स्थापना करते हैं आईएनए की, और कहाँ करते हैं, तो भारत में नहीं की थी, कहाँ की थी, तो सिंगापुर में की थी। सिंगापुर में क्या होता है कि भारत में ब्रिटिशर्स की जो सेना थी उसमें मैक्सिमम लोग जो थे वो तो भारतीय ही थे, तो इसी में से जो है पचास हज़ार सैनिकों को भेजा जाता है सिंगापुर। क्यों, तो वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, जापान से लड़ाई हो रही थी ब्रिटेन की, उसी पर्पज से जो है सिंगापुर में क्योंकि जापानियों ने आक्रमण करना शुरू कर दिया था, उसकी सेना सिंगापुर को घेरे हुए थी, तो वहाँ लड़ने के लिए भेजा गया था भारत से तकरीबन पचास हज़ार सैनिकों को, जो कि भारतीय थे, और इनको बंदी बना लिया जाता है जापानी सिपाहियों द्वारा। असल में ये लोग जीत जाते थे, लेकिन क्योंकि ब्रिटिशर्स को पता नहीं था कि जापान की सेना जो है वो उनकी सेना से छोटी है, तो इन लोगों द्वारा सरेंडर कर दिया जाता है। और उसके बाद जो है इनको बंधक बना लिया जाता है जापानी सेना के द्वारा, और फिर चल जाते हैं लोग कहाँ, तो जापान। और वहीं पर जो है मोहन सिंह, क्योंकि वो ब्रिटिशर्स के विरोध में काम कर रहे थे, तो जापानी उनको अपना दोस्त समझते थे, उनके द्वारा स्थापना कर दी जाती है इन्हीं पचास हज़ार सैनिकों को लेकर के आईएनए की।
उसके बाद क्या होता है तो सुभाष चंद्र बोस ने क्या किया था तो आईएनए की स्थापना तो हुई थी 1942 में, किसके द्वारा? तो कैप्टन मोहन सिंह के द्वारा। लेकिन उसको जो स्थगित सही तरीके से जो सुचारुबद्ध तरीके से उसको आगे बढ़ाया गया था तो वो काम किया गया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। इसके बाद बंगाल में अकाल देखने को मिला उन्नीस ईस्वी में, यही मार्कस लिनलिथगो के कार्यकाल में। मार्कस लिनलिथगो के बाद आते हैं विस्कंट वेवेल। विस्कंट वेवेल जो है ये भारत में रहे थे कब से कब तक? तो उन्नीस से उन्नीस ईस्वी तक। इनके समय में जो महत्वपूर्ण घटनाएँ थी तो सबसे पहला तो शिमला समझौता हुआ था। कब हुआ था? तो 1945 में शिमला सम्मेलन आयोजित किया गया। फिर कैबिनेट मिशन भारत आता है उन्नीस सौ छियालीस। कैबिनेट मिशन वही मिशन है जो भारत को आज़ादी देने के लिए, फ्रीडम प्रोवाइड करने के लिए, आज़ादी के बाद पावर किसको ट्रांसफ़र की जाएगी, कांग्रेस को या मुस्लिम लीग को, इन सब की जो है देख रेख करने के लिए भारत में कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए जो मिशन भेजा गया था या भारत में जो भी कमेटी भेजी गई थी वही थी कैबिनेट मिशन। तो 1946 में भारत में आया था। फिर इंटरिम गवर्नमेंट को स्थापित कर दिया गया था 1946 में। डायरेक्ट एक्शन डे 1946 में मनाया गया था किसके द्वारा? तो मुस्लिम लीग के द्वारा। और रॉयल इंडियन नेवी विद्रोह देखने को मिला था। इससे पहले जो है विद्रोह हुआ था वो सिपाही विद्रोह तो भारत में हुआ था। आईएनए सिपाही विद्रोह का ही कारण एक प्रकार से रिजल्ट थी जो देखने को हमें मिली थी। सिपाहियों ने ही विद्रोह किया था और वही लोग जो है आईएनए में भर्ती हुए थे। और लेकिन पहली बार 1946 में नेवी द्वारा विद्रोह कर दिया जाता है, इसको रॉयल इंडियन नेवी म्यूटनी कहा जाता है। उसके बाद आते हैं भारत में माउंट बेटन। माउंट बेटन क्यों इंपॉर्टेंट है? काम इनका ज़्यादा कुछ नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में आए थे, दो फरवरी, बारह फरवरी, सॉरी, बारह फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को आए थे और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हो गया था। तो कुछ ज़्यादा काम करने को मिला नहीं। तो महत्वपूर्ण क्या है? तो ये भारत के अंतिम Viceroy थे, ये इंपॉर्टेंट है। और इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले गवर्नर जनरल भी कौन थे? तो माउंट बेटन ही थे। कब तक थे? तो इनका कार्यकाल कैसे डिवाइड है तो देख लीजिए। 12 फरवरी को ये आते हैं Viceroy की पोस्ट में, 15 अगस्त को भारत आज़ाद हो जाता है तो Viceroy की पोस्ट भी खत्म, क्योंकि अब ब्रिटिश का शासन ही नहीं रहा तो उनका पोस्ट क्या रहेगा। लेकिन फिर भी गवर्नर जनरल के रूप में भारत में रहते हैं। भारत के संविधान को लागू करना था इसलिए, और जो एक गुड गवर्नेंस स्थापित करने की जो है बात कही गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा, उसी के लिए इनको कुछ दिन और भारत में रहना पड़ता है, एक साल लगभग रहते हैं। तो उसके बाद जो है 48 तक भारत में पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया यानी कि इंडिपेंडेंट इंडिया, इंडिया आज़ाद भारत के पहले गवर्नर जनरल के रूप में काम करते हैं। इनके बाद जो है माउंटबेटन के बाद भारत के गवर्नर जनरल बनते हैं सी राजगोपालाचारी। ये जो है इकलौते भारतीय थे जो कि गवर्नर जनरल के पोस्ट पर रहे थे। कैसे रहे थे? तो क्वेश्चन क्या बनेगा? बनेगा कि आज़ाद भारत के दूसरे गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी। माउंटबेटन उतना नहीं पूछा जाता जितना कि राजगोपालाचारी के बारे में पूछा जाता है। तो आंसर होगा राजगोपालाचारी, या फिर ये पूछा जाएगा first Indian who became the governor general of India, तब भी राजगोपालाचारी होगा, या फिर ये भी रहेगा एकलौते इंडियन कौन थे जो गवर्नर जनरल बने थे, तो राजगोपालाचारी इसका आंसर होगा। कब से कब तक रहे थे? तो 21 जून 1948 से 26 जनवरी 1950 तक गोपालाचारी गवर्नर जनरल रहे थे। और 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? तो हमारा संविधान लागू हो गया था। उसके बाद इस पोस्ट को जो है खत्म कर दिया गया था। और भारत में जो आज की हमारी शासन पद्धति है, president, prime minister, cabinet minister, विधानसभा, राज्यसभा, ये वाली प्रणाली जो है ये चालू हो गई थी। तो इस वीडियो में जो है आज हमने वाइसरॉयज के बारे में कवर कर लिया। हमने जितने भी इंपॉर्टेंट वाइसरॉयज थे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वीवीआई थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थे, जिनसे क्वेश्चन बनता है, उन सभी को जो है हमने कवर कर लिया है। अब अगले वीडियो में हम भारत में फ्रीडम स्ट्रगल को शुरू करेंगे। हम देखेंगे कि भारत में किस प्रकार से अलग-अलग समय पे अलग-अलग लोगों द्वारा विद्रोह किए गए और भारत फाइनली जो है आज़ाद भारत कैसे बना था, इन सब बारे में हम नेक्स्ट वीडियो से पढ़ना प्रारंभ करेंगे। इस वीडियो की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो वो टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक यहाँ दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then do like, share, subscribe and press the bell icon for the latest update from AB studies. Thank you.